नमस्कार, The News देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ अर्जुन खजूरिया। तो आखिरकार Exit Poll अब सामने आ गए हैं, लेकिन इस बीच आपको बता दूं कि ये Exit Poll में अगर सबसे ज्यादा किसी ने सरप्राइज किया है तो वो है पश्चिम बंगाल। जी हां, बार बार भारतीय जनता पार्टी के तमाम सीनियर लीडर्स या फिर बात की जाए प्रधानमंत्री Narendra Modi, ये कहते रहे अपनी चुनावी कैंपेन के दौरान कि इस बार जो है कई राज्य आपको सरप्राइज कर देंगे, जिसमें सबसे ज्यादा बात वो करते थे पश्चिम बंगाल की, ओडिशा की और साथ ही साथ तेलंगाना, आंध्र प्रदेश की। जी हां, और वैसा ही कुछ Exit Poll में भी परिवर्तित होता हुआ नजर आया। अभी मैं आपको जो लिस्ट बताऊंगा, लगभग चौदह यहां पर ऐसे सर्वेज निकल करके सामने आए हैं, Exit Poll निकल करके सामने आए हैं, जो कहीं ना कहीं ये दिखा रहे हैं कि BJP की जो भगवा सुनामी है वो पश्चिम बंगाल में बहती हुई नजर आ रही है और कहीं ना कहीं तृणमूल Congress के लिए एक बड़ा झटका। और Congress की अगर बात की जाए तो हो सकता है उनका खाता भी ना खुले यहां पर पश्चिम बंगाल के अंदर। तो देखिए, जिस Congress की अगर बात की जाए, लीडर ऑफ अपोजिशन पिछले Modi 2.0 के समय इसी पश्चिम बंगाल से आने वाले अधीर रंजन चौधरी रहे, क्या इस बार उनका वहां खाता भी नहीं खुल रहा है, क्योंकि तमाम Exit Poll जो है इसी तरफ इशारा कर रहे हैं। लेकिन इस बीच अगर बात की जाए यहां पर तृणमूल Congress की, mamata banerjee की पूरी जोर आजमाइश की कि नहीं, गठबंधन जो किया है वो बाहर बाहर रहेगा पश्चिम बंगाल से, पश्चिम बंगाल के अंदर कोई गठबंधन नहीं रहेगा, हम अकेले लड़ेंगे। और इसी उनके अहंकार ने आज इस स्थिति पर लाकर खड़ा कर दिया है पश्चिम बंगाल में कि BJP का वोट शेयर बड़ा भी है वहां पर लगभग पांच परसेंट इस Exit Poll के मुताबिक, और हर Exit Poll जो है BJP को ही यहां पर जिताता हुआ नजर आ रहा है, पश्चिम बंगाल में ज्यादातर सीटें देता हुआ नजर आ रहा है। सबसे पहले अगर बात की जाए यहां पर तमाम जो Exit Poll सामने आए रिपब्लिक मैट्राइज की, देखिए बयालीस सीटें हैं पश्चिम बंगाल के अंदर। पहले आपको यह बता दूं, बयालीस में से जो पिछली बार का रिजल्ट था दो हज़ार उन्नीस का रिजल्ट था, उसमें BJP को अठारह सीटें मिली थी, दो सीटें जो है वो Congress के खाते में गई थी। Congress और लेफ्ट का गठबंधन था, इस बार भी Congress और लेफ्ट का गठबंधन वहां पर लड़ रहा है। और उसके बाद अगर बात करें बाईस सीटें जो है तृणमूल Congress के खाते में गई थी, लेकिन इस बार के आप प्रोजेक्शन देखेंगे कि अठारह से BJP का नंबर आगे बढ़ रहा है और बाईस से TMC पिछड़ती जा रही है और Congress के लिए जो है खाता खुलना भी यहां पर मुश्किल हो गया। सबसे पहले रिपब्लिक मैट्राइज ने जो है अपना Exit Poll दिया था, इसमें BJP को बयालीस में से इक्कीस से पच्चीस सीटें दिखती हुई नजर आ रही हैं, यानी कि अगर आप इक्कीस से पच्चीस मिनिमम, यानी कि लोअर एज इक्कीस सीटें, अपर एज जो है पच्चीस सीटें, और अगर आप इसका आ, निकालेंगे, अगर सीट्स का आंकड़ा निकालेंगे, अगर बीच का नंबर भी लेंगे तो तेईस सीटें रिपब्लिक मैट्राइज के हिसाब से BJP के लिए एक बड़ा गेन, पांच सीटों का गेन। केवल पांच सीटों का गेन नहीं बल्कि आने वाले पश्चिम बंगाल विधानसभा चुनाव में भी एक बड़ा उलटफेर हो सकता है, क्योंकि पिछली बार की अगर बात की जाए तो जहां एक तरफ तीन केवल विधानसभा सीटें थी, तीन से बढ़कर के सतहत्तर तक BJP का आंकड़ा एक ही चुनाव में चला गया था। तो इस बार आप सोचिए जब BJP को अठारह से आंकड़ा बढ़कर के अगर ये रिपब्लिक मैट्राइज के हिसाब से इक्कीस से पच्चीस के बीच में जा रहा है, यानी कि अगर आप तेईस नंबर का आंकड़ा भी लेंगे तो ये बहुत बड़ी जीत। वहीं TMC के लिए आंकड़ा दिया है सोलह से बीस का, यानी कि इसके बीच का नंबर निकालेंगे तो अठारह, मीन नंबर निकालेंगे तो अठारह यहां पर सीटें TMC की। तो यानी कि इस बार उलटफेर होगा, पिछली बार जो TMC को मिला था वो BJP को मिलेगा और BJP का नंबर ले जाएगी TMC, और जीरो से एक सीट यहां पर यह दिखा रहे हैं Congress को, और हो सकता है वो अधीर रंजन चौधरी की सीट हो। लेकिन आपको बता दें जो अधीर रंजन चौधरी की सीट है उस पर त्रिकोणीय मुकाबला है इस बार। जो लड़ाई है अधीर रंजन चौधरी के सामने उतारा गया है फेमस क्रिकेटर यूसुफ पठान को तृणमूल Congress की तरफ से, और उसी समय ये चौंकाने वाला फैसला सामने आया था। क्या जो उनके साथ एक क्रिकेट की फैन फॉलोइंग है, 2007 टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप भारतीय क्रिकेट टीम का हिस्सा भी वो रह चुके हैं, फेमस क्रिकेटर हैं और एक लेगेसी उनके साथ वो भी है। तो इन दोनों के बीच पहले सोचा जा रहा था कि क्या इन दोनों के बीच कड़ा मुकाबला होगा, लेकिन इन दोनों का जो वोट बैंक है वो ऑलमोस्ट सेम है, जो फैक्टर इनके साथ चलता है Congress और तृणमूल Congress के साथ। तो कहीं ना कहीं ये आपस में अगर वोट बंट गया तो इसका फायदा सीधा सीधा भारतीय जनता पार्टी को होगा और हो सकता है यहां पर ये दो बड़े चेहरे अधीर रंजन चौधरी और उसके साथ यूसुफ पठान जो है वो खिसक कर पीछे चले जाएं और BJP यहां से जीत जाए, क्योंकि जो भी चुनाव है हर चुनाव में कई सारे फैक्टर देखने पड़ते हैं। बेशक आपके साथ अगर सेलिब्रिटी वाला टैग भी लगा हुआ है तो यह भी देखना पड़ेगा कि सामने वाले कैंडिडेट कौन है। तो यहां पर यही देखने को मिल रहा है, एक तरफ Congress ने भी अपने सेलिब्रिटी कैंडिडेट, क्योंकि उन वहां पिछली बार जीते हुए आए थे, लोकसभा में जो है लीडर ऑफ अपोजिशन रहे, तो उनको वहां पर उतारना लाजमी था Congress पार्टी का। और वहीं दूसरी तरफ TMC ने खड़ा कर दिया सामने एक और सेलिब्रिटी चेहरा यूसुफ पठान को। और अब क्योंकि वोट बैंक जो है वो इनका ऑलमोस्ट सेम है, BJP का वोट बैंक जो है वो पहले से निश्चित रहा है पिछले दो तीन चुनावों से अगर हम देखें तो इन दोनों की लड़ाई में तीसरा फ्रंट यानी कि भारतीय जनता पार्टी को यहां से लीड। तो एक अच्छी स्ट्रेटजी जो है BJP की यहां पर एक कहा जा सकता है। और वहीं जो एक गठबंधन गठबंधन करते रहे, आईएनडीआईए की बात करते रहे, एक तरफ तो दिखाया कि हम एकजुट हैं, लेकिन जब आमने सामने लड़ने की बात आई तो उसमें साथ छोड़ करके अपने ही आमने सामने एक दूसरे को खड़ा कर दिया और उसी का फायदा BJP को मिलता हुआ नजर आ रहा है। और केवल यहां पर नहीं, पंजाब में भी आप देखेंगे तो aam aadmi party और Congress आमने सामने आ गई, उसका फायदा BJP को मिलता हुआ नजर आ रहा है। क्योंकि एक तरफ आप कह रहे हो उसका फायदा इसलिए मिल रहा है क्योंकि आप कह रहे हो कि हम देखिए एकजुट हैं, हम जो है Modi को हराना चाहते हैं, Modi के खिलाफ एकजुट हम हुए हैं, लेकिन जब चुनाव लड़ने की बारी आती है तो आप एक दूसरे के खिलाफ चुनाव लड़ रहे हो। Delhi में 25 को जो है यहां पर वोटिंग हुई, तब तक आप कह रहे थे कि नहीं Congress aam aadmi party भाई भाई। अगले दिन पंजाब में कैंपेन शुरू किया तो वहां पर एक दूसरे के कट्टर दुश्मन हो गए। तो जनता हर एक चीज को भांपती है और उसी के बाद वोट देती है और इसका फायदा सीधे तौर पर स्ट्रेटजी वाइज BJP को मिलता नजर आ रहा है। वापस लौटते हैं पश्चिम बंगाल की तरफ। जन की बात, जन की बात की अगर बात की जाए तो जो फेमस जर्नलिस्ट हैं प्रदीप भंडारी, उन्हीं का जो है ये सर्वे करने वाली टीम है जन की बात। जन की बात ने 21 से 26 सीटें दी हैं BJP को और TMC को 16 से 18 अदर्स यानी कि Congress के खाते में 1 से 2। जिस लेफ्ट का इतने लंबे समय गढ़ रहा पश्चिम बंगाल, आप सोच रहे होंगे कि वहां पर उनकी सीटें क्यों नहीं आ रही हैं, पिछली बार भी जो है कोई सीट नहीं है, इस बार भी कोई सीट नहीं है। क्योंकि आपको बता दूं जो लेफ्ट का वामपंथ का इतने देर तक गढ़ रहा पश्चिम बंगाल, वो सारा का सारा लेफ्ट जितना भी कार्यकर्ता था, जितने भी वोटर्स थे, वो सब TMC में शिफ्ट हुए। इसीलिए आज जो आप हिंसा देखते हैं पश्चिम बंगाल में, वो सारा वोट बैंक वहीं शिफ्ट हुआ है। तो जन की बात में भी जो है आप देख सकते हैं इक्कीस से छब्बीस, BJP TMC सोलह से अठारह, अदर्स एक से दो। फिर उसके बाद बांग्ला हंट पोल स्ट्रीट का यहां पर एग्जिट पोल है, BJP 19 से 22, TMC 20 से 23 और अदर्स के खाते में 0 से 3। एबीपी सी वोटर का एग्जिट पोल यहां पर बता रहा है BJP को 23 से 27 सीटें, आप देखिए अपर एज में 27 सीटें, 13 से 17 TMC, 1 से 3 अदर्स। रिपब्लिक पी मार्क का जो एग्जिट पोल है 22 सीटें BJP, 20 सीटें TMC, अदर्स Congress के खाते में शून्य। सीएनएक्स का एग्जिट पोल यहां पर बता रहा है 22 से 26 सीटें BJP, 16 से 20 TMC, others not accepted. Today's Chanakya का यहां पर एग्जिट पोल 22 से 27 BJP, 17 से 22 TMC, 1 से 2 अदर्स के खाते में, यानी कि Congress के खाते में। India News डी डायनामिक्स 21 सीटें BJP, 19 सीटें TMC, 2 सीटें एनए के खाते में। टीवी नाइन पोलस्टार 17 सीटें BJP, 24 सीटें TMC और एक सीट अदर्स। केवल इकलौता यही ऐसा एग्जिट पोल है जिसने BJP को 20 से कम नंबर दिखाया, टीवी नाइन पोलस्टार, बाकी सबने जो है 20 से ज्यादा दिखाया। News 24 24 सीटें BJP, 17 सीटें TMC, एक सीट Congress के खाते में। सीएनबीसी 21 से 24 BJP, 18 से 21 जो है TMC, अदर्स के खाते में जीरो। News 18 21 से 24 BJP, 18 से 21 TMC, जीरो अदर्स के खाते में। जी News 22 से 26 BJP, 14 से 18 TMC, 1 से 2 अदर्स। India टुडे एक्सिस 26 से 31 BJP, TMC 11 से 14, अदर्स 0 से 2। तो मैक्सिमम अगर आप एग्जिट पोल देखेंगे ये BJP को लोअर एज पर भी जो है 20-22 से ऊपर सीटें देते हुए नजर आ रहे हैं, और यानी कि अगर आप देखेंगे तो लगभग 23 से 24 सीटें अगर ये एग्जिट पोल सही आंकड़े जाते हैं तो BJP यहां पर जीत सकती है। और ये बड़ा नुकसान TMC के घर में बड़ी सेंध लगाई है। क्या कहना है आपका इस एग्जिट पोल पर, आपकी क्या राय है? क्या यही नतीजों में परिवर्तित होगा या फिर कुछ और सरप्राइज देखने को मिलेगा? क्योंकि यहां पर एक ऐसा एग्जिट पोल है India टुडे एक्सिस का जो 26 से 31 मैक्सिमम एज पर 31 सीटें BJP को दिखा रहा है। क्या कहना है, आपकी क्या राय है इस पूरे एग्जिट पोल पर, खासतौर पर पश्चिम बंगाल को लेकर के? आप जरूर हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर करें, क्या यही रिजल्ट होगा, आपकी क्या राय है, और बने रहें आप The News के साथ। धन्यवाद।